वेलकम तो स्पीश्मार्ट हाइबर सिस्ट्रम स्कूलिग तो आज हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं बच्चे वो है आपका नेक्स्ट टॉपिक माइनर्स और को फेक्टर्स माइनर और को फेक्टर और अलिमेंट्स और टेटर्मिनेट और उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे बई एड्जॉइंट ओफे मैट्रिक्स ठीक है तो चली स्टार्ट करते हैं बची पहले आजाता है आपके पास माइनर्स माइनर ओफ एलिमेंट और उसके साथ है को फेक्टर ओफ एलिमेंट तो इसको हम अगर थोड़ा नीचे ले जाएं तो यहां पर मैं कंडिशन बनाना चाहूंगा हमारे पास है एक 3 क्रॉस 3 डिटर्मिनेंट यह एक डिटर्मिनेंट आगया आपके पास आपको माइनर ओफ एलिमेंट फाइंड़ करना है तो माइनर ओफ एलिमेंट कैसे मिलेगा बच्चे आपको माइनर ओफ एलिमेंट में आपको क्या करना है माइनर ओफ एलिमेंट इस ओप्टेंड ओफ एलिमेंट यहां पर मैं कर दूँ इलमेंट कुण सा बच्चे आईज है कोई भी अगर इलमेंट आईज ही माइनर ओफ एलमेंट आईज है इस ओप्तेंड लई by deleting the i-th row and j-th column of the determinant in which the element is present minor of element aig आपको कैसे मिलेगा is obtained by deleting i-th row and j-th column को आप delete करेंगे जिसमें वो element present होगा तो जो भी आपको result मिलेगा चीक है and deleting यह आप delete करेंगे and the rest of the element चलो ऐसे obtained by deleting i-th row and j-th column तो जैसे मैं आपको इसको पहले कर देते हैं denoted by mij minor of an element aij is denoted by mij तो चली इसको मैं यहाँ पर बनाता हूँ minor of a11 a11 का minor कैसे बनेगा बच्चे a11 एक element है इसके minor को represent किया जाएगा a11 के साथ तो a11 का minor आपको कैसे मिलेगा बच्चे आप लोग क्या करेंगे जिस row और जिस column में a11 present हो उसे आप लोग delete कर देंगे और जो element आपके पास pending रहेगे जिस pattern में है उनसे आप लोग determinant बना लेंगे तो वो आ जाएगा a22 a23 a32 a3 बन गया बच्चे determine तो यह minor इस तरह से किस यूर element का अगर minor find out करना है तो वो भी करते हैं हम लोग हम लोग up करते है minor of a22 a22 कैसे लिखा जाएगा m22 के साथ अब जिस row और जिस column में a22 element present है उसे आप लोग delete कर देंगे this and this gonna cancel element रह गया बच्चे आपके पास a11 a13 ठीक है पहले यही लिख लेते हैं a11 a13 a31 a33 ठीक है a31 यह minor बन गया आपके बास मेटा ठीक है इस तरह से minor आप लोग किसी भी element का बना सकते हैं मतब जिस row जिस column element present है उस row उस column को delete कीजिए तो जो element बचके उन्से अब लोग डिटार्म बना लिजें अब है को फेक्टर ओफ एल्वेट एजिए को फेक्टर ओफ एलिमेंट को फेक्टर आफ एलिमेंट हम element consider करते हैं aig को फेक्टर आफ एलिमेंट aig is denoted by capital aig aig अगर कोई element है तो इसको फेक्टर को denote किया जाएगा capital aig से simplise aig किसके एकल होगा बच्चे माइनस वन रेस्टू पावर जिस पोजिशन में वो प्रेजेंट है जिस रू और जिस कॉलम में उनका आप सम करेंगे which is multiplied by their minor अब उनको multiply कर देंगे उनके minor के साथ ठीक है तो को फेक्टर आफ एलिमेंट aig को रिपर्जेंट किया जाएगा इसके साथ ठीक है यह आप लोग पहले भी करते हैं जैसे जिसमें आप expansion करते हैं for example अगर मैं करूँ को फेक्टर of a11 a11 का को फेक्टर किसे रिपर्जेंट किया जाएगा बच्चे capital a11 के साथ यह किसके उकल होगा minus 1 raise to power 1 plus 1 और इसके साथ ही multiply किया जाएगा बच्चे इसका minor माइनर आपको कैसे मिलता है जैसे आप row and column को cancel out करते हैं जिस row जिस column में 11 present होगा यह आप लोग expansion में भी करते दें तो यह आजाएगा बच्चे minus 1 raise to power 1 plus 1 और इसका minor आ जाएगा बच्चे आपके पास जो आपने यहाँ पर solve भी किया हुआ है जिसे यूर इसको simplify करोगे तो यह minus 1 square हो जाएगा चलो यह मैं यहीं पर square कर देता हूँ इसको तो this is your positive q की minus 1 raise to power a था इनका cross multiply हो जाएगा a22 a33 minus a32 a23 तो यह आपका minor of cofactor a11 आगा है element a11 अब आप लोग cofactor of कोई और element भी ले सकते हैं चलिए cofactor of a23 करते हैं a23 के cofactor को represent किया जाएगा a23 के साथ which is equals to minus 1 raise to power जिस position पे वो element होगा i plus j कसम करेंगे और उसके साथ multiply किया जाएगा उसका minor बचे तो यह आजाएगा minus 1 raise to power 5 अब m23 यह minor है minor आपको कैसे मिलता है बचे जिस row और जिस column में वो element present है आप उसे delete कर डालेंगे a23 तो a23 present है बचे second row में and third column में इनको cancel out कर लीजे element बचता है a11 a12 a11 a12 और बाकी element बचते है a31 a32 ठीक है तो minus 1 raise to power 5 is minus 1 अब इनका cross multiply कर लीजे a11 a32 minus a31 के साथ multiply हो जाएगा a12 तो यह minor आप minus 1 को अगर आप अदर multiply करना चाहें तो यह आजाएगा a31 dot a12 minus a11 a32 चलिए इसका हम यह आपका इसका हम एक अग्जेम्पल ले लेते हैं बच्छे अग्जेम्पल है आपके पास कि एक हम लोग मेट्रिक्स ले लेते हैं वन टू थ्री फोर फाइफ सिक्स सेवन एट और नाइं चोटा हो गया थोड़ा बड़ा लिख लेते हैं यह बच्छे आपके पास वन टू थ्री फोर फाइफ सिक्स सेवन एट और नाइं जनरली कोशन होगा तो आपको Cayman कोक हटर Fàiän Tough करना है हैं हम लोग लेकल हम लोग कोशिश करते किसी ही element का co-factor लेते हैं, तो हम लोग लेते हैं co-factor of 5 5 से पहले हम लोग element को ले लेते हैं, 2 element है 2 element कहां present है बच्चे, this is present in 1st row and 2nd column, तो इसकी condition लिखे जाएगी 1st row 2nd column which is equals to minus 1 raise to power 1st row 2nd column multiplied by minor 1st row 2nd column which is equals to minus 1 raise to power 3 अब ये minor आपको कैसे मिलेगा, जिस row जिस column में 2 present उनको cancel out कीजिए, और बाकी जो element बच्चे बच्चे आपके पास उन से आप लोग इनका co-factor को multiply कर लीचे, this is 4, 7, 6, 9 तो आप लोग देखेंगे, this is minus 1 raise to power 3 and 4 multiplied by 9 is 36 and 7 multiplied 6 is 42 तो result कितना आजाएगा, minus 1 and ये आजाएगा 36 minus 42 is negative of 6 which is equals to 6 similarly आप लोग co-factor of 5 भी find out कर सकते, 5 का co-factor क्या होगा बच्चे, 5 का co-factor होगा, पहले हम देखेंगे, ये present कहाँ पे है ये second row में है बच्चे और second column में, second row and second column आगे ये आगे, minus 1 raise to power 2 plus 2 और इसके साथ multiply होगा बच्चे, इसका minor तो minus 1 raise to power 2 plus 2 कितना हो जाएगा, 4 and इसका co-factor, ये minor कितना आजाएगा, इनको हमने डिलीट कर देखेंगे, तो जो element pending रहेगे बच्चे, वो आपका minor बना डाले, minus 1 raise to power 4 is your 1 and 9 multiplied by 1 is 9 and 3 multiplied by 7 is 21 which is minus 12 which is minus 12, तो co-factor of 5 कितना आगे है, बच्चे, minus 12, ये आगे, आपके how to find the co-factor, चीक है अब यहाँ पे मुझे एक और बात करनी, तो conditions है, हमारे पास एक determinant है, बच्चे, determinant है आपके पास a11, a12, a13, a21, a22, a23, a31 तो आप लोग ये देख रहे हैं, कि कोई determinant है ये हमारे पास, which is 3 cross 3, एक matrix है, जिसका हम लोग determinant find out करनी है तो हमने expand किया R1 के साथ, R1 के साथ जब हमने expand किया, तो a11 is your first element here is your element a11, इसके साथ हमने multiply किया, जो हम general expansion में करते हैं, तो इसको आप लोग ध्यान से देखेंगे इसको अगर आप ध्यान से देखेंगे, तो a11 के साथ इसका ये co-factor multiply हो रहा है, co-factor किसके युकल हो बच्चे? a11, aij का co-factor किसके युकल हो बच्चे? minus 1 raise to power, 1 plus 1, sorry, i plus j, थानु जारा, element aij सो किस से represent किया जाता है? i plus j के साथ, which is then multiplied by the minor mij, ठीक है? अब ये आगया, ये ही same condition, और ये minor ही है, minor आपको कैसे मिलता है? जिस row, जिस column में element present है, आप उसको delete कर दीजिए, तो जो element आपके पास बचेंगे, वो minor ही है, ठीक है? फिर आप लोग, यहाँ देख लीजिए, second element आगया, a12, अब ये same हो गया है फिर से, ये तो cofactor का ही condition आगया, ये 11 के साथ जो भी multiply होगा, ये i plus g आगया, फिर a12 कहां present है, first row and second column में, हमने delete किया, तो element कौन सा बच गया, a21, a31, और a23, a33, तो अब आपके पास ये जो है, a22 के साथ क्या multiply हो रहे है, ये minor बन गया इसका, तो minor क्या आगया, ये minor आगया, a12 element का, छीक है, फिर इसके बाद आगया, बचे, element a13, तो similarly, जो element a13 है, बचे, a13 के साथ क्या multiply हो रहा है, इसका, ठीक है बटा, तो ये आपको याद रखना है, जब भी आप लोग determinant find out करेंगे, तो expansion जो होता है, is done by any row और column, तो first element होंगे जो बचे, वो आपके पास किसी row या किसी column से होंगे, और उनके साथ जो condition multiply हो रही होगी, वो उनी का row, उनी का, उनी elements का co-factor होगा, तो determinant आप लोग कैसे find out कर सकते हैं, किसी भी row या किसी भी column के elements लीजिए, और उनके साथ उनके co-factor का multiply कीजिए और उनका addition कीजिए, तो आपके पास determinant of the matrix मिल जाएगे, लेकिन इसके साथ ही core condition है, एक core condition क्या है, इसका फिर से आगे लेके चलते हैं, यह first condition आगई आपके पास, first condition क्या है, कि अगर elements अपने ही co-factor के साथ multiply हो रहे हैं, and then add हो रहे हैं, तो result आपको determinant मिलेगा, second condition क्या है बच्चे, second condition है बेटा, कि अगर, if, क्या है बच्चे, यह second condition है आपके पास, if elements of any row or column, किसी भी row और किसी भी column के अगर कोई element है, जैसे हम लोग first column ले ले लेते हैं, first column क्या है, a11, a21, a3, if elements of any row or column, किसी भी row और कॉलम के elements जो है, are multiplied by the co-factors of the corresponding row or column, अब किसी भी row और कॉलम के element जो है, अगर हम उनको multiply कर रहे हैं, by the co-factors of their corresponding row or columns, अब इनको multiply कर रहे हैं, co-factors के साथ, co-factors किसकी है, co-factors of corresponding row or column, तो इसके corresponding हम लोग column 3 consider कर लेते हैं, तो इसके element आ गया, a13, तो a11 के corresponding element a13 है, तो a13 का co-factor हम a11 के साथ multiply कर रहे हैं, a21 के साथ हम co-factor multiply कर लेते हैं, a23, and a31 के साथ हम co-factor multiply कर लेते हैं, a33, हम co-factor corresponding row उसके multiply कर रहे हैं, और फिर अगर हम इन्हें add कर रहे हैं, बच्चे, ठीक है, फिर हम क्या कर रहे हैं इनको, add कर रहे हैं, ठीक है, उस case में जो result आएगा, वो बच्चे 0 आएगा, इसका ध्यान रखे हैं, ठीक है, अगर element का के साथ उसी का co-factor multiply हो रहा है, और add हो रहा है, तो आपको जो value मिलेगा, वो मिलेगा, value of determinant, क्या मिलेगा, value of determinant, लेकिन, अगर किसी भी row या किसी column के element के साथ, corresponding row के जो या column के elements का co-factor multiply हो रहा है, जैसे a11 element के साथ co-factor जो multiply हो रहा है, वो column 3 के first element का है, अब first column के second element के साथ जो co-factor multiply हो रहा है, बच्चे, वो है, कॉलम 3 के second element का, और third element के साथ, first column के third element के साथ, जो co-factor multiply हो रहा है, वो third column के third element का है, तो अगर यह multiply कर रहे हैं, आप लोग और फिर इन कसम कर रहे हैं, तो अब आपको value of determinant नहीं मिलता है, अब जो result मिलता है, वो final result है, बेटा, 0, ठीक है, बेटा, तो यह था, आपके पास, co-factor and minus, next हम वीडियो में करेंगे, आपके adjoint, तो इसको देखे, अगर कोई doubt है, तो फिर भी पूचकते हैं, आपके लिए इतना रखते हैं, बच्चे, thank you for the class,